अस्सलाम वालेकुम and welcome to another video. आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे WILLIAM SHAKESPEARE को as a playwright. WILLIAM SHAKESPEARE एक इंग्लिश प्ले राइट, पोइट और एक्टर थे, जिनकी बर्थ हुई थी 26 अप्रैल 1564 को और डेथ हुई थी 23 ऑफ अप्रैल 1616 को। WILLIAM SHAKESPEARE का शुमार इंग्लिश लैंग्वेज के बेहतरीन बेस्ट राइटर्स के अंदर होता है और ग्रेटेस्ट ड्रामाटिस्ट कहते हैं इन्हें, इन्हें फादर ऑफ इंग्लिश ड्रामा भी कहते हैं। इसके साथ साथ इन्हें इंग्लैंड का नेशनल पोइट भी कहा जाता है। इनके वर्क्स में अगर इनके प्लेस को काउंट किया जाए कोलेब्रेशन वालों को मिला के तो तकरीबन इनके 39 प्लेस बनते हैं, 154 सोनेट्स हैं, 3 लॉन्ग नैरेटिव पोएम्स हैं। इसके अलावा भी इन्होंने बहुत सी वर्सेस लिखी हैं। अगर इनके प्लेस की बात की जाए तो इनके प्लेस की बहुत सी ट्रांसलेशन हुई है बहुत सी मेजर लैंग्वेजेस के अंदर। इनकी राइटिंग्स को अभी तक बहुत शौक़ से पढ़ा जाता है। इन्होंने at the age of 18 शादी कर ली थी एनी हैथवे के साथ और इनके 3 बच्चे थे। अगर इनके कैरियर की बात की जाए तो इन्होंने अपने कैरियर का स्टार्ट एज एन एक्टर किया था। WILLIAM SHAKESPEARE की अगर एजुकेशन वगैरह को देखा जाए तो इनकी कोई ख़ास एजुकेशन नहीं थी प्रॉपर, और ये बात सबको बहुत ज़्यादा हैरान करने वाली थी कि इनकी एजुकेशन ऐसी नहीं थी, कोई इन्होंने प्रॉपर ट्रेनिंग हासिल नहीं की थी, पढ़े लिखे नहीं थे, लेकिन इनकी राइटिंग्स को देखकर ऐसा लगता नहीं था। और ऐसी ही कुछ वजूहात की वजह से इनके ऊपर बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सीज़ हैं, यहाँ तक कि इनकी एग्जिस्टेंस के ऊपर भी कंट्रोवर्सीज़ हैं कि WILLIAM SHAKESPEARE था ही नहीं कोई। शेक्सपियर के बारे में बताया जाता है कि शेक्सपियर लंदन इसलिए आए थे ताकि वो कोई जॉब कर सकें और अपनी ज़िंदगी अच्छी गुजार सकें। उन्होंने अपने काम का आगाज़ एज ए असिस्टेंट किया था। वो थिएटर के अंदर असिस्टेंट का स्पॉट बॉय का काम करते थे, चीज़ें उठा के रखना ये वगैरह ऐसे जितने भी काम होते थे ये करते थे। फिर उसके बाद वक्त गुजरता गया और फिर वो एक्टर बन गया और एक्टर के बाद फिर वो एक प्ले राइट बन गया और उन्होंने ऐसे प्लेस लिखे कि पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। शेक-, WILLIAM SHAKESPEARE की लाइफ को 4 पीरियड्स के दरमियान में डिवाइड किया हुआ है। फर्स्ट पीरियड स्टार्ट होता है 1577 से 93 तक। फर्स्ट पीरियड को कहते हैं कि एक्सपेरिमेंटल वर्क था इनका। इसके अंदर उन्होंने बहुत से अर्ली एग्जिस्टिंग वर्क्स की ट्रांसलेशंस की थी। इसके अलावा कुछ प्लेज लिखे थे जिनमें से था the two gentlewomen of Verona, the comedy of errors, a midsummer night's dream. इसके अलावा कुछ क्रॉनिकल्स लिखे थे जैसे Richard third, a youthful tragedy, Romeo and Juliet. Second period start होता है 1594 से 1600 तक, जिसके अंदर इन्होंने बहुत अच्छी कॉमेडीज़ लिखी थी और क्रॉनिकल प्लेज लिखे थे जिनमें Richard second, King John, the Merchant of Venice, Henry four part one and part second, Henry five, The Taming of the Shrew, As You Like It and Twelfth Night इस तरह के कुछ कॉमेडीज़ थी। और अगर इन वर्क्स को देखा जाए तो इन वर्क के अंदर मेच्योरिटी और विलियम शेक्सपियर की आर्ट दोनों मेंशन है। थर्ड पीरियड स्टार्ट होता है 1601 से 1608 तक। थर्ड पीरियड के अंदर शेक्सपियर ने बहुत अच्छी ट्रेजिडीज़ लिखी थी। इस पीरियड के अंदर वो ह्यूमन के डार्क साइड को सामने लाना चाहते थे, ज़्यादा कंसर्न थे इसके साथ। यहाँ तक कि अगर नोट किया जाए विलियम शेक्सपियर के कॉमेडीज़ के अंदर भी ज़्यादा एम्फेसिस ईविल के ऊपर है। इस पीरियड में Hamlet, Measure for Measure, Troilus and Cressida, Othello, King Lear, Macbeth वगैरह लिखी गई थी। नेक्स्ट फोर्थ पीरियड स्टार्ट होता है 1608 से 1612 तक है। विलियम शेक्सपियर का एक और बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन ये कि उन्होंने इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर more than three thousand words and phrases add किए थे। इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा कोटेड राइटर जिनके कोट्स को फॉलो किया जाता है, ये कोट्स मेंशन किए जाते हैं, वो विलियम शेक्सपियर हैं। विलियम शेक्सपियर के ऊपर बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सीज बनी, जिनमें से एक कंट्रोवर्सी ये भी है कि जितना भी वर्क इनका था वो इन्होंने ख़ुद नहीं लिखा, वो हो सकता है उस टाइम पीरियड के अंदर किसी राइटर ने अपनी आइडेंटिटी छुपाने के लिए William Shakespeare word name use किया और अपना वर्क पब्लिश किया, क्योंकि ये मुमकिन ही नहीं है कि कोई ऐसा इंसान जिसने कोई फॉर्मल एजुकेशन ना हासिल की हो, कोई ट्रेनिंग ना हो उसकी, कोई ऐसा एजुकेशनल बैकग्राउंड ना हो और उसने इतना अच्छा वर्क किया हो। और जो नेम हमारे पास विलियम शेक्सपियर की जो स्पेलिंग आ रही है, ये फ़र्स्ट टाइम एक फोलियो पब्लिश हुआ था सेवन इयर्स के बाद, विलियम शेक्सपियर की डेथ के बाद। उसके अंदर ये स्पेलिंग यूज़ की गई थी। इससे पहले कभी भी विलियम शेक्सपियर ने अपना नाम स्पेल नहीं किया। विलियम शेक्सपियर के ऊपर एक और ये चार्ज भी है कि वो ड्रग्स लेते थे और एक ये चार्ज भी है कि वो बाइसेक्सुअल थे। अगर शेक्सपियर के राइटिंग स्टाइल को देखा जाए तो ये बहुत ही सिंपल और डेलिकेट स्टाइल था, जो कि इजीली अंडरस्टैंडेबल था उस एज में। कहा जाता है कि इंग्लिश ड्रामा को क्लाइमेक्स तक, पीक तक लेकर जाने वाले विलियम शेक्सपियर ही थे और हिस्ट्री में अभी तक उन जैसा कोई ड्रामाटिस्ट नहीं आ सका जो उनकी जगह रिप्लेस कर सके। उम्मीद है आपको इस टॉपिक की समझ आ गई होगी। अगर इससे रिलेटेड किसी भी किस्म के क्वेश्चन हैं, आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much.